असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हूँ शाहरूख और कई बार हमारा सवाल होता है कि भाईया 20,000 के अंदर सबसे बेस्ट स्मार्टफोन कौन सा है? रेड्मी के तरफ से और यहां पे बहुत सारे दोस्तों फोन से अवलेबल हैं, मैं तो confused होता जा रहा था रेड्मी नोट 10 प्रो, रेड्मी नोट 10 प्रो माक्स, रेड्मी नोट 11 प्रो माक्स, नॉट माक्स, वो तो आया नहीं है अगर आप Poco के सिरीस में भी देखो तो M4 Pro, M4 Pro 5G, X4 Pro, पहुत सारे फोन हैं लेकिन एक smartphone है दोस्तों जिसने मेरा दिल जीत लिया दोस्तों मतलब इन सभी smartphone से मुझे सबसे ज़ादा बहतरीन लगा एक common आदमी को क्या चाहिए भाई जिससे चाहिए एक अच्छा smartphone तो उसे चाहिए कि software का experience अच्छा हो, cameras भी अच्छे हो, battery भी अच्छी हो, charging भी अच्छी 20,000 के अंदर में, जी हैं दोस्तों मैं आप लोग से बात कर रहा हूँ, Redmi Note 11S के बारे में, ये फोन दोस्तों मेरे पास थोड़ा लेट से आया था, इसलिए मैंने unboxing भी लेट से किया था, एंड दोस्तों मैंने चाहा कि इसे experience करते हैं, लेकिन जब मैंने experience करना है start किया, तो म कहेंगे कि भाईया, ये जो smartphone है, मतलब 17,000-18,000 रुपए का है, और Mediatek का chipset के तरफ साथ है, वो भी Helio G96, ये क्या बात हो गया भाई, हमें Mediatek क्यों लेंगे, बड दोस्तों, surprisingly, दोस्तों, 20,000 के अंदर मैंने 3 ऐसे chipsets या 4 ऐसे chipsets इस्तिमाल किये हैं, जो कि इससे जादा परफॉर्म नहीं कर पाते हैं, यानि कि ये उन 4 chipsets से जादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है, तो सबसे पहले दोस्तों, Mediatek का ही अपना Dimensity 810, उससे भी अच्छा परफॉर्मेंस ये दे रहा है, या फिर Snap Dragon का 695 5G processor, जी हां दोस्तों, उससे भी अच्छा परफॉर्मेंस ये दे रहा है, अब देखो, On the Paper, या फिर Unto2Score में, I know कि वो दोनों परफॉर्मेंस वाले processor है थोरे से दोस्तों, जिसके बज़र से, On the Paper दोस्तों, वो जीत जाते हैं, या Benchmark में वो जीत जाते हैं, इससे, and Mediatek Helio G26 का ही लोगों को लगते हैं, यार, 12 nanometer का है, उतना कम हूँ, लेकिन अगें दोस्तों, उन दोनों के काफी ज़दा On Par है, ये दोस्तों, काफी ज़दे stability के मामने में, अच्छा है, ये जो फोन है, इसमें आपको बहुत ही अच्छी display मिलती है, अब मैंने या पर परफॉर्मेंस की बात की न, Mediatek Helio G96, अब G96 के साथ 120 Hz का refresh rate द लगता है, जिसके वज़ए से UI बी काफी ज़दे स्मूध लगने लगती है, जो कि सॉफ्टर के मामने में, मैं आपको बता दूँ, Super AMOLED का स्क्रीन है, अच्छी brightness है दोस्तों, क्वाइट दोस्तों, आप जा करके सनलाइट वगर में भी देखो तो आप इसे देख सकते हो, हैंडी फोन है दोस्तों, यहाँ पे 6.43 इंचिस का डिस्प्लेय है, जिसके वज़ए से आप इसे एक हाँ से भी यूज़ी यूज़ कर सकते हो, और इसका वज़न भी 180 ग्राम के आजपास है, जिसके वज़ए से आपको ज़्यादा तकलीव भी नहीं होती है उठाने में, जो build quality है, जो finishing है दोस्तों, वो भी बहुत ही अच्छा है, आई लोग पीछे में आपको कोई glass नहीं मिलता है दोस्तों, जो पीछे की body है, वो आपको plastic body मिलती है, लेकिन दोस्तों, जो in hand feel है, मुझे इसकी बहुत ही अच्छी लगी है, ग्लास होती तो और भी अच्छी मामले में, display की मामले में, in hand feel के मामले में, performance के मामले में, Xiaomi बिलकुली nailed it, अब एक बात बहुत हैं बता दू, यह कोई gaming heavy processor नहीं है, इसलिए आप इसमूद नहीं अच्छे गेम्स नहीं खेल सकते हैं, हाँ, अच्छे से चलेगा, अगर आप PUBG जो है, smooth plus ultra में चलाना चलाते हो 40 fps के, आस-पास अच्छे से चलेगा दोस्तो, आपको कोई ज़्यादा lags या stutterers देखने को नहीं मिलेंगे, consistent मिलेगा, लेकिन अगर आप high performance अला प्रोसेसर डून रहे हो, no it is not that, अब अगर cameras की बात कर लें, तो भाई हमें लगएगा कि यार इतना सब कुछ अच्छा दे बजाता है, कुछ-कुछ फोन में details ही गया बोजाते हैं, ये फोन उन तीनों चीज़ को बिल्कुल ही balanced करता है, again it's a balanced phone, भाई, जो colors लगे ना, मुझे सभी Redmi phone में, जो की 2022 में है, उनमें सबसे ज़ादा best color लगे है, जिसके बज़ा से social media ready आपको यहाँ पे, यहाँ पे मिले उसके लाँ दोस्तों, यहाँ पे आट में आपको यहाँ लेना चाहते हो, रियली में, मैं कहूंगा, कि यह बाकी से भी 16 में आपको यहाँ चाहते हो, जादा अच्छा परफॉर्म करता है, में इसका फ्रंट कैमरा काफी बड़ा है भी, तो sensor थोरा बड़ा दिया गया हो, इस बड़ा से, हैं दोस्तों, यह जो वीडियो है, मैं Redmi Note 11S के back camera से 1080p 30fps में record कर रहा हूँ, और आप देख सकते हैं कि मेरी जो quality है, वो काफी अची हा रही है, लेकिन हाँ 4K 30fps यह 1080p 60fps नहीं मिलता है, बट यहस्टेबलाइशन काफी अची से काम करता है, और अभी मैं तो यह जो वीडियो है में record कर रहा हूँ, Redmi Note 11S के front camera से, और quality मुझे सच में really में काफी जादा अची लगी है, धूप मेरे पीछे है, फिर्मे में बहुत ही अच्छे से, दोस्तों, यहां पर bright दिख रहा हूँ, और अगर मैं अभी धूप के सामने आ गया, तो मेरी जो skin tone है वो और भी जादा सुधर गई है, और जो वीडियो वो काफी जादा stabilization है, तो really में Xiaomi ने इस smartphone में काफी जादा बहुतरीन front camera दिया है, यह मानना परेगा, बागी बात करते हैं चार्जिंग का, तो 33W का चार्जिंग है, 5000 image के बैटरी है, बैटरी अची चलती है दोस्तों, आपको बैटरी भी जादा अची मिलती है, और चार्जिंग में जी यहां थोरा टाइम लगता है, 33W है, एक घंटा ड़स मिनट लग जाता है, बट इट्स टोटली वर्थ एट दोस्तों, हाँ, एक शिकायत है मेरी, जो कि मैं कहूँगा, इसके speakers के साथ में, सो, इस speaker से यह शिकायत है दोस्तों, कि stereo तो दिया गया, लेकिन उपर वाला जादा loud नहीं है, मतब अच्छी खासी loud है, बट नॉट दा बेस्ट, बराबर नहीं है दोस्तों, नीचे का जादा loud हमें लगता है, और जो दोनों speaker के हम मिला करके भी loudness है, वो उतना जादा खास नहीं है, एक और चीज, Dolby नहीं मिलता है, Hi-Fi नहीं मिलता है, जिसके वादा से अगर आप earphone में भी sound सुन रहे हो, तो जितना Xiaomi के बागी सभी phone में इस price range में आपको audio quality experience होता है, उतना अच्छा नहीं होता, बट again मैं कहूंगा, इतना बुरा भी यह नहीं है, अगर headphone की बात इतना अच्छा नहीं किया गया है, या फिर मैं कहूंगा, चलो ठीक है, मतलब above average vibration motor मिलता है, not the best, चलो अच्छा मिलता है यहाँ पे, and उसके लवाँ आपको यहाँ पर IR blaster मिली जाता है, side mounted fingerprint sensor मिल लाता है, जो कि काफी जदा अच्छा है दोस्तों, यहाँ पे, and MIY का experience आप बाकी सभी phone से अच्छा काम कर रहा है, उन phone से दोस्तों, जिसमें काफी जदा MIY के features cut down कर दियेंगे हैं, लेकिन फिर भी दोस्तों, वो phones इसके जैसा performance नहीं दे पाते हैं, जबकि इसमें उतना जदा cut down MIY कर नहीं किया गया है, तो इसमें जो software के experience है दोस्तों, वो भी जद बेटर यहाँ पे मिलता है, तो मेरा यह कहना है दोस्तों कि अगर आप कोई 20,000 रुपए के अंदर phone लेने जा रहे हो, seriously मैं recommend कर रहा हूँ आप लोगों को, अच्छा लगे तो लेना, अच्छा ना लगे तो मत लेना, भाई मैं pro series से भी, या कोई भी smartphone से 20,000 के अंदर, मैं 11 S को recommend करूँगा, यही है दोस्तों मेरी पूरी के पूरी इसका review, thank you, bye bye, jahin